नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ बाबा धाम की बेटी अर्चना देवघर से और आज जो मुझे ये ऑर्डर मिला है, ये मुझे पाँच बजे शाम में ऑर्डर आया Half kg rasmalai cake की और कहा कि क्या आप पंद्रह बीस मिनट में तैयार करके मुझे दे सकते हैं। तो थोड़ी सी मैं हैरान हो गई। हैरान इसलिए हो गई क्योंकि पंद्रह मिनट में मैं rasmalai cake कैसे बना के दे सकती थी। तो मैंने कहा, जी नहीं भैया, आपको इंतज़ार करना होगा, एटलीस्ट मुझे तीन घंटे का समय दीजिए, क्योंकि मुझे घर पर बनाना था रसमलाई और उसके बाद स्पॉन्ज, फिर क्रीम भी बीट करनी थी और कुछ काम घर के भी होते हैं हम होम बेकर को। थोड़ी सी परेशान भी हूँ जब से घर में चोरी हुई है तो भूल नहीं पा रही हूँ, क्योंकि मेरे 21 सालों की जमा पूंजी थी वो, सारा मेरा ज्वेलरी चला गया, कैश जितना था मेरा केक का वो सारा चला गया। तो दिल कहीं है, दिमाग कहीं है, पर काम तो मुझे करना है, इसलिए मैं कोई भी ऑर्डर छोड़ती नहीं और हमेशा इंतज़ार में रहती हूँ, चाहे कितना भी काम क्यों न रहे मुझे घर पर, लेकिन मुझे इंतज़ार रहता है सुबह से लेकर शाम तक कि मुझे ऑर्डर आए, क्योंकि ऑर्डर आएगा तो मैं थोड़ी सी बिज़ी भी रहूँगी और इससे जो मेरा नुकसान हुआ है, जितना मेरा कैश गया है, शायद दो साल लग जाए मुझे उतना कैश कमाने में इस केक को बनाते बनाते, क्योंकि हम होम बेकर को उतना ऑर्डर नहीं आता है और जो ऑर्डर आता है उसी पर हम लोग डिपेंडेंट होते हैं। तो इस तरह से आज जो ये Half kg की rasmalai cake बनने जा रही है, इसके लिए मैंने यहाँ एक कप रसमलाई का यूज़ किया है। 200 ग्राम whipping cream ली है। क्रीम की लेयर बहुत पतली रखनी है, क्योंकि हम होम बेकर को इसलिए ऑर्डर मिलता है क्योंकि हम लोग कस्टमाइज़ स्पॉन्ज भी बनाते हैं। तो आज का जो ये स्पॉन्ज है बहुत ही मज़ेदार है। इसकी बैटर में गया है ढेर सारा Kesar, pista badam, जिसकी हर बाइट में मज़ा आने वाला है दोस्तों। और आज की ये ऑर्डर देवघर एम्स की तरफ से ही है। तो काफ़ी अच्छा लगता है जब लोग आपके काम को पसंद करते हैं और इतनी दूर से आपके पास आते हैं, तो खुशी होती है कि चलो भाई, भगवान ने शायद कुछ तो हाथ में दिया है। अभी जिस तरह से मेरे साथ जो दुर्घटना घटी है उससे मैं उबर भी नहीं पा पाई हूँ, लेकिन कोशिश करती हूँ दिन रात कि भगवान मुझे इतना काम दे दो कि मैं काम में ही व्यस्त रहूँ, ताकि घर पर प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़े किसी तरह से। तो आज जो ये केक बनने जा रही है दोस्तों, इसकी प्राइस मुझे मिली है सिक्स हंड्रेड रुपीज़। तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि आप मेरी जगह अगर इस केक को बनाते तो आप कितनी प्राइस रखते। ऐसे वज़न में ये सेवन हंड्रेड ग्राम है और चूँकि हमारा जो देवघर है वहाँ rasmalai cake हम होम बेकर जो बनाते हैं तो ऐसे जनरली थाउजेंड रुपीज़ इसकी रखते हैं, पर जब आप इसमें ड्राई फ्रूट्स जितना ज़्यादा देते हैं, इसका वज़न जितना ज़्यादा भागता है, उसके अकॉर्डिंग आपको प्राइस रखनी होती है। क्योंकि हम होम बेकर कोई भी काम करते हैं, दिल से करते हैं और जितना हमारे पास ऑर्डर आता है उससे ज़्यादा क्वांटिटी हम अपने कस्टमर को सर्व करते हैं। तो यही वजह है कि हम होम बेकर को अगेन एंड अगेन लोग याद करते हैं। और यहाँ आप देख सकते हैं किनारों में भी मैंने एकदम पतली सी लेयर रखी है क्रीम की, एकदम क्रीम मोटा देना ही नहीं था मुझे इसमें, क्योंकि लोग स्पॉन्ज को ज़्यादा पसंद करते हैं। और इत्तफाकन आज मैं एक जगह गई थी तो वहाँ से मुझे तीन पाउंड केक का ऑर्डर आ गया है जो तेरह अक्टूबर को है। तो उसमें भी मुझे कहा गया है कि प्लीज़ क्रीम एकदम कम यूज़ कीजिएगा। तो मैंने कहा आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, हम होम बेकर जो भी ऑर्डर लेते हैं अपने कस्टमर के चॉइस और डिमांड पर ही बनाते हैं, इसलिए आपको कोई शिकायत नहीं होगी। तो यहाँ इस तरह से आज मेरी ये जो हाफ़ के जी केक की ऑर्डर थी उसे मैंने सेवन हंड्रेड समथिंग बना करके दिया है, जो मैं आपको डिस्प्ले बोर्ड में शो करूँगी। और यकीन मानिए कि आप भी घर पर जब इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा तो इतना ज़्यादा तारीफ़ मिलेगा, बच्चे रहे या बड़े रहे, हर कोई एकदम मज़े लेके इसकी हर बाइट को फिनिश कर देंगे। मतलब आपके लिए तो बचेगा ही नहीं, इतना तो तय है। तो दोस्तों, अगर आज की ये वीडियो आपको कहीं से भी फ्रूटफुल लगती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इसी तरह की फ्रेश चीज़ें घर पर बना करके अपने फैमिली मेम्बर्स को सर्व करें, अपने फ्रेंड को सर्व करें, अपने बच्चों को सर्व करें। तो मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में।